दोस्तो हर कोई चाहता है कि उसके घर पर एक मनी पलांट हो और मनी पलांट बढ़ता हो मनी पलांट बहुत ही अच्छा लगता है और घरों में एक सोबा बढ़ा देता है एक मनी पलांट की बेल होती है अगर इसको हम मोस्टिक पर लगा देते हैं तो और भी ज्यादा चार च में लगा सकते हो और एक जमीन पे भी लगा सकते हो और इसको चाहे तो आप पानी में भी बोतल में भी उगा सकते हो तो एक इंडोर प्लांट है जो कि आप इसके लगाने का तरीका और कैसे इसकी देखबाल करनी होती है वो सारा तरीका मैं आज की वीडियो में आपको शेयर क प्लांट की बेल को हरा बरा रख सकते हो तो सबसे पहले दोस्तों ध्यान देने वाली बात क्या है कि अगर आप अपने घर पर मनी प्लांट का पोदा उगा रहे हो तो यह एक इंडॉर प्लांट है और इसके लिए आपको जादा क्यार करने की बिजूरत नहीं होती तो सबसे कहले द्यान क्या देना होता है दोस्तों आप जिस जगह पर जिस मिटी मेंлов और स मिटी में सबनारी हो तो इसके लिए जो मिटी होती है इस दिखाई रहे हो इन समय और दिखージvत कि खाद होता है इसमें पलतीлон आपको क्या करना है दोस्तों इसमें कोई यह जो बीज बगारा से नहीं उगती यह जो आपको दिखाई दे रही है मनी प्लांट का पोदा होता है यह बेल बगारा यह बीज बगारा से नहीं उगता है इसका आपको सिंपल सा तरीका होता है दोस्तों इसकी कटिंग करनी होती है और कटिंग के लि नीच्छे जड़ से इसकी cutting कर सकते हो, और cutting करके, यहाँ से देखिए, इस तरीके से cutting करके, इसको आप एक गमले में बगुध कर सकते हो, और चाहे तो आप इसे धर्ती पर भी मिट्टी में बीड़ कर सकते हो, यह इंडोर प्लांट है और इस पॉदे को दूप की ज़्यादा वसकता नहीं होती यह बिलकुल यह घर में ही हो जाता है और इसके बाद क्या करना होता है आपने simple तरीके से इसके अंदर यह करने के बाद यह और इसमें पानी डालना होता है पानी डालना होता है, पानी डालने के बाद ये इतने अच्छे तरीके से ग्रोथ कर जाता है, बहुत ही फास्ट तरीके से, अब ये कम से कम एक वन वीक में इसी में से जड़ पकड लेगा, ये जो आप गमले में रुगा कर दखाया, और गमले में ही बहुत अच्छे तरीके स से जड़ पकड़ लेगा और गमले मुगाने के беремodel दोस्तों देखिए जैसे कि यहां पर रुगा qr दखा आइए आपने यहां एक मोस्टिक की सहता से इसके उपर फिर जैसे जैसे ही हमारी बेल बढ़ती हो जाएगी सो यहां पर हमने बेलो और हरी बरी बेलो लगाने को हर कोई लगा सकता पर केर करना बोट ठोड़ा ध्यान देना होता इसवे तो सबसे बात जुरूरी है कि दोस्तों यह एक इंडॉर प्लांट है और इसमें पानी की जूरत नमी हर हर शमय नमी पानी मिट्टी में नमी होनी चाहिए जिससे कि पोदा अगर इसको सूर्य की किरण बिल्कुल पसंद नहीं अगर सूर्य किरण इस पर पड़ेगी क्या हो जाता है यह पेले रंग के पत्ते हो जाता है तो इसलिए आप इसे अगर आपका होम गार्डन है या युगाया है तो मिट्टी में भी दोस्तों बहुत ही अच्छी तरीके से उग जाती है देखिए यहां पर जैसे कि जड़ की बात करें यहां पर इसकी जड़ है और जैसे जैसे मिट्टी में होती जाती है तो इसकी जड़ जो यह बेल होती है यह अपने आप ही मिट्टी मे ही जड़ पकड़ने सुरूपर देती है देखे जैसे कि यहां पर आपको दिखाई दे रहा है यह मिट्टी में ऐसे जड़ को पकड़ लेती है तो मिट्टी में भी इसको बहुत अच्छे तरीके से उगा सकते हैं बस द्यान एक बात का देना होता है कि इसके लिए जो खाद ह हथ बोलते हैं तो पहला तरीका दोस्तों आब आपको मैंने दखाई दूसरा तरीका यह कि आप इसे जमी पर व्यूगा सकते हो को अ-चाहिकर करते हैं हमारे पास यह बहुतल दोस्तों स्ट पाल में पाने लिए सबसे पहले क्या करते हैं यह इसको कट कर regulatory करना है इस तरीके है देखें कट करने के बाद दोस्तों यह देखें इस तरीके से और नीचे से यह उपर की तरफ यह हिस्सा होना चाहिए तो आपने क्या करना है इसके अंदर इसमें ऐसे करके इसे यह ध्यान देने वाली बात ही है दोस्तों कि जो निचला सिरा यह इसका पा थाइंग रूम में कहीं भी इसी जगह पर रख सकते हो यह इंडोर प्लाट और बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ पर पुरूर यह वेक में एक बार पानी बदलना का जुरूरी होता बस इसमें हर 15 दिन के बाद आपको क्या करना है इसकी फूर्पी बगारा से निराई गुडाई करके और इसमें थोड़ा खाद होता है जो वर नी कमपोस्ट खाद अभी आपको ने दिखाया वह खाद डालना होता है वह आपको मार्केट से मिल जाएगा इससे क्या होगा कि हम तो सबसे बात चीजिया है कि इसकी जो नमी है मिट्टी यह हमेशा नमी होनी चाहिए यह गिली होनी चाहिए अगर यह सूखा होने पर यह बिल्कुल हमारी बेल पत्ते पीले पड़ जाएंगे और यह ग्रोथ भी नहीं कर पाएगा इतना फाश तरीके से तो सबसे बढ़ी आ कहीं मिट्टी में हैं जैसे कि यहां पर मिट्टी में होगा रहे हैं तो उसके लिए भी इसके उपर चाहिए चाहिए जैसे कि यहां पर यह यह आपको दिखाई दे रहा है जाल बगारा लगाया तो इस तरीके से आप इसे बूत अच्छे तरीके से अपने घर पर बहुत ही